हाई फ्रिंट्स मैं हूँ रेखा और रेखा दैंडिन मॉम में आप सभी का स्वागत है कैसे हैं आप सब आयोप बिल्कुल अच्छे फ्रिंट्स आज हम आपके लेके आया है विंटर स्पैशल मक्य और बाजजे की कुकीज इसको मक्य और बाजजे की टिक्की भी बोला जाता 200 ग्राम की आसपास हमने गोड लिया है जो चोटे पीसेज में तोड़ के रखा है आधा कटूरी हमने तिल लिये हैं सबसे पहले हम गोड को मेल्ट कर लेंगे हमने लिये एक भगवाणी इसमें अपने तोड़े वे गोड को डाल देंगे आधा कटूरी पाने डाल देंगे अगर हमें पानी की ज़रूथ होगी तो हम इसमें थोड़ा सा पानी और एड़ कर लेंगे और देखें अभी गुड़ बिल्कुल नया है तो हम इसको इस तरह से दबा करके इसको जल्दी से तक ही घुल जाये पानी में इस लिस्त को हम इस तरह से दबा लेंगे पानी को में बॉइल नहीं करना है सिर्फ हलका गरम करना है गुड़ पानी में अची तरह से मैल्ट हो चुका है अब हम गैस के फिल्म को बंद कर देंगे और सबसे पहले आटा लगा लेंगे सबसे पहले हम बाजरे का आटा लगाएंगे मैंने परात में बाजरे का आटा डाल दिया है आधा कटोई तिल लिये थे इसमें आधे हम बाजरे के आटे में डाल देंगे और आधे हम मक्की के आटे में डाल देंगे जो हमने गुड़का पानी तयार किया है ये हलका गुन-गुना है, इससे हम आटे को लगा लेंगे, बाजरे का आटा हमने लगा लिया है, इसी तरह से हम मक्के का आटा भी लगा लेंगे, मक्के का आटा डाल दिया है, तिल डाल देंगे, जैसे हमने बाजरे का आटा लगाया था, बिल्कुल उसी तरह से हम मक्के का लगा लिया और देखें बिल्कुल अच्छा सॉफ्ट लगाया है एकदम सबसे पहले हम मक्की का आट एक कुक्टी बनाएंगे क्योंकि मक्की का आट बिखरने लग जाता है हमने लिलिया है यहां पर थोड़ा सा तेल ताकि हम तेल के सारे से कुक्की को बना सकें आप चाहें तो घी भी ले सकते हैं अगर आप चाहें तो इस तरह दो if tats करके और जैसे हम बढ़ी रोटी बेलते हैं तरह मैं आज आपको इस तरह से बना करके दिखाऊंगी बिल्कुर cookies की shape में और इसको हम हाथ सी बनाएंगे बेलेंगे नहीं और यह बहुत ही अच्छी बनेंगी देखिए इस तरह से हम मक्य की आटी की कुकीज बना लेंगे देखिए हमने मक्य की कुकीज सारी बना ली हैं और बहुत ही बढ़िया बनी है एक बात मैं आपको बता दूँ अगर आप ओईल का हाथ नहीं लगाएंगे तो यह हाथों में चिपकेंगी और तूट भी जाएंगी इसी तरह से हम बाजे की कुकीज भी तैयार कर लेंगे ओईल गरम हो चुका है अब हम सबसे पहले मक्य कुकीज को फ्राई कर लेते हैं आहिस्ता से साइड चेंज कर देंगे और हमें गैस के फ्लेम को मेडियम ही रखना है हाई नहीं करना है हमने साइड चेंज करते हुए मक्य की कुकीज को तर लिया है और देखिए बहुत ही बढ़िया लग रही है कलर में भी और खुश्पू भी अच्छी आ रही है अब हम क्या करेंगे इनको कढ़ाई से बहार निकार लेंगे और इसी तरह से सारी कुकीज को फ्राई कर लेंगे इसी तरह से हम सारी कुकीज को फ्राई कर लेंगे देखिए सेकंड बैच की कुकीज हमने फ्राई कर ली है और बहुत ही बढ़िया कलर आया है मक्य की कुकीज हमने बना के तयार कर ली है इसी तरह से हम बाजजे की कुकीज भी तयार कर लेंगे एक चीज़ का ध्यान रखें कि कुकीज को ज़्यादा पतला नहीं बनाएं, थोड़ा सा मोटा ही बनाएं नहीं तो बाज़े की जो कुकीज हैं वो फ्राई करने में तूट जाती हैं देखिए बाज़े की कुकीज भी कितनी बढ़िया बनके तयार हुई हैं इसी तरह से हम सारी कुकीज को फ्राई कर लेंगे देखिए दूसरी कुकीज भी हमने फ्राई कर ली हैं इसी तरह से बाज़े की सारी कुकीज हम फ्राई कर लेंगे हमने सारी मक्य की और बाजे की कुकीज बना के तयार कर ली है और देखे कितनी बढ़िया बन के तयार हुई हैं और बहुत ही क्रिस्पी भी हैं तो friends मक्य और बाजे की कुकीज बनाएं, तेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें, thank you, thank you so much, have a nice day